मुझे मेरे बहुत सारे सस्क्राइबर पुछते हैं कि जब से बारिश स्टार्ट हुई है तब से मेरे कार कम माईलेज दे रही है पहले वो 15 का माईलेज देती ती अब भी उसका एवरेज से 13 या 12 का ही मिल रहा है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपके कार में कोई प्रोग्लम नहीं है ये बारिस की वजे से हो रहा है हेलो दूस्ता आपका सवगत आपके चैनल लर्न टू टर्न में इस वीड़ो में हम देखेंगी कि बारिश में कार्स के माइलेज क्यों कम होते हैं और उसे हम कैसे बहतर बना सकते हैं बारिश का और का माइलेज का कोई डिरेक्ट कनेक्शन नहीं होता है बारिश में माइलेज कम होने के काफी सारी वज़ा हो सकते हैं बारिश में रोड़ पर रहने आली पानी की वज़े से फ्यूल एकोनोमी पर एफेक्ट होता है जितना ज़्यादा पानी उतना ज़्यादा माइलेज पर एफेक्ट होगा कार आगे बढ़ते वक्त कार के टायर्स रोड पर रहने हाले पानी को पूष करते हैं जिसमें ज्यादा इनरजी की ज़रुरत लगती है और जितने ज़्दे इनरजी की जरुरत लगीए उतना ही ज़्यादा स्वियूल कंसुम होगा और चलती बारिश में ड्राइविंग करते वग बारिश की बुंदू की वज़े से होने वाला ड्रैक काफी effective रहता है और वो काफी noticeable भी रहता है आप notice करूगों कि कार को pickup लेने में हमेशा से ज़्यादा वक्त और effort लग रहे हैं इस करण भी ज़्यादा fuel consume होता है हमारे driving style भी काफी माइने में matter करती है क्योंकि बारिश में low visibility की कारण हमें slow driving करनी पड़ती है प्लस road पर रहने वाले गड़ों की कारण हमें slow और southern इसे driving करनी होती है बारिश में traffic भी काफी हद तक बढ़ जाती है ऐसे वक्त बार बार रुखने और चलनी की कारण काफी हद तक fuel consume होता है यह मैंने कूट observe किया है जब मैं normal weather में 3.500 km drive करता था तब मुझे 1.800 का petrol लगता था तब मेरी car 15 km पर लिटर का average देती थी लेकिन जब मैं बारिश में 3.500 km drive करता हूँ तब मुझे 2.100 रुपई या फिर 2.200 रुपई का petrol लगता है माने कि मेरी car 13 से 12 तक average देती है बारिश में बारिश के वक्त हमें हमारी fuel economy बहतर करने के लिए कुछ tips follow करने है बारिश के वक्त हमें हमेशा middle lane में ही car चलानी है क्योंकि road corners पर पानी जमा होता है और उस जमा पानी की वज़े से हमारी fuel economy कम होती है इसलिए हमें हमेशा बारिश में middle lane से ही चलना है और middle lane से चलते वक्त हमें बारिश की वज़े से होने वाले drag से बचने के लिए average speed में चलना है ज्यादा speed में नहीं चलना है जिससे हमारी fuel economy बहतर हो जाएगी और hydro planning का खत्रा नहीं रहेगा और बारिश में हमें hard accelerate नहीं करना है अच्छी fuel economy के लिए तो दोस्तो आशा करता है कि आपको मेरा वीडियो समझ में आएगा मेरा वीडियो पसना अगा अगर आपको मेरा वीडियो पसना तो प्लीज लाइक करें शेर कीजिए और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले क्यूंकि मैं इसे ही वीडियो की साथ आते रहे तो अगर आपने मेरे पुराने वीडियो नहीं देखे है तो उपर आए बाटन में दाकर आप उन वीडियो को देख सकते हैं तो दोस्तों हमेशा की तरह वही कहूंगा कि हमेशा driving करते हैं ट्राफिक रोस फॉलो किजिए क्यों हमारे ही safety क लगते हैं डाइविंग करते हैं अलट रही है और आपने मोबाइल से दूर रही है